तो जी हाँ साथियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का Bihar Adda247 पे। मेरा नाम है डीके धीरज और जैसा कि आप सभी लोगों को पता चल गया है कि बिहार शिक्षक भर्ती टीआरई 3.0 का नोटिफिकेशन आ गया है, फॉर्म भरा जाएगा। अब इसमें कक्षा एक से पाँच, छह से आठ, नौ से दस, ग्यारह से बारह सभी प्रकार की वैकेंसी है। अब आज जो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं वो स्पेशली डिस्कस करने वाले हैं क्लास वन टू फाइव का डिटेल्ड सिलेबस क्या है। तो सबसे पहले हम चलते हैं भाई क्लास वन टू फाइव के बारे में कंप्लीट सिलेबस जानेंगे कि टीआरई 3.0 में क्लास वन टू फाइव के जितने भी स्टूडेंट्स हैं कहां कहां से क्वेश्चंस रह सकते हैं उस पर बात करेंगे। तो देखो सबसे पहली चीज तो यह कि भाई रजिस्ट्रेशन एवं भुगतान प्रारंभ करने की तिथि 10 फरवरी से 23 फरवरी तक है। आप अंतिम तिथि विलंब शुल्क के साथ जाएंगे तो 25 फरवरी तक है। तो ये तो भाई आपका फॉर्म भरने का डेट है। अब आगे देखोगे प्राथमिक विद्यालय यानी क्लास एक से पांच के लिए सिलेबस क्या है। तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके सामने रहने वाले हैं 150, यानी टोटल क्वेश्चन जो आपको देखने को मिलेंगे वो 150 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें दो पार्ट में बटा होगा। पार्ट वन तीस क्वेश्चन जो कि भाषा से रहेगा, पार्ट टू 120 क्वेश्चन रहेंगे और वो कहां कहां से रहेंगे उस पे भी अभी हम विस्तृत रूप से चर्चा करने वाले हैं। जैसे अगर आप यहां पे देखोगे तो प्राथमिक विद्यालय कक्षा एक से पांच के लिए जैसा कि हमने बताया पार्ट वन और पार्ट टू में रहने वाला है। तो पार्ट टू क्या है, क्वालिफाइंग है, ये मेरिट में नहीं जुड़ेगा, लेकिन इसमें आपको मिनिमम तीस परसेंट मार्क्स लाना जरूरी है। अगर आपको तीस परसेंट मार्क्स नहीं रहेंगे तो ये डिस्क्वालीफाई कर देगा। अब पार्ट वन से आपको भाई क्या है भाई पार्ट वन में, तो पार्ट वन में इंग्लिश और हिंदी से आपके सामने क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। पार्ट वन में कहां कहां से क्वेश्चंस रहने वाले हैं भाई, इंग्लिश और हिंदी से क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं। अच्छा, हिंदी के बदला अगर कोई बच्चा उर्दू से जा रहा है तो इंग्लिश और उर्दू से रहेगा, इंग्लिश और बांग्ला से रहेगा। तो जो भी सब्जेक्ट को आप उर्दू वाले टीचर के लिए जाएंगे तो इंग्लिश प्लस उर्दू आ जाएगा यहां पे आपके लिए, बांग्ला से जाएंगे तो इंग्लिश प्लस बांग्ला आ जाएगा। और यहां पे तीस प्रतिशत मार्क्स लाना आप सभी लोगों को जरूरी है। अब पार्ट टू की बात करते हैं। पार्ट टू की बात करोगे तो यहां पे भाई क्या है, मैथ्स से क्वेश्चन रहेंगे, रीजनिंग से क्वेश्चंस रहेंगे, जीके जीएस से क्वेश्चंस रहेंगे और साइंस से क्वेश्चंस रहने वाले हैं। अब मैथ्स की बात करोगे, मैथ्स से कितने नंबर के क्वेश्चंस रहेंगे, तो मैथ्स के आपके आठ से दस सवाल के आसपास रहेंगे।
रीजनिंग से 8 से 10 सवाल के आसपास रहेंगे आपके पास, और जीके जीएस और साइंस जिसमें राष्ट्रीय आंदोलन से क्वेश्चन रहेगा, ज्योग्राफी से क्वेश्चन रहेगा, करंट अफेयर से क्वेश्चन रहेगा, ये जीके जीएस और साइंस अगर इन दोनों को आप मिला दोगे तो लगभग यहीं से आपके 100 क्वेश्चन बनने वाले हैं। तो ये पूरा का पूरा आपके पास सिलेबस है जिसके अकॉर्डिंग आप लोग तैयारी जाकर स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है भाई, बिल्कुल सारा कुछ करेंगे हम सभी लोग, लेकिन आपको सबसे पहले ध्यान देना है कंप्लीट सिलेबस की तरफ कि हमारा ये कंप्लीट सिलेबस है। अब इसमें कितनी टाइमिंग आपके पास रहने वाली है, कितना टाइमिंग देने वाला है ये, उस पर भी हम सभी लोग एक बार फटाफट अंदाज में बात कर लेते हैं कि क्या-क्या टाइमिंग रहने वाला है। पाठ्यक्रम एससीईआरटी और एनसीईआरटी के बेस पे रहने वाला है, इसको भी आप सभी लोगों को ध्यान में रखना है। तो I hope कि अब देखो मैथ्स में क्या रहेगा, तो मैथ्स में सिंपल मैथ्स पूछेगा, रीजनिंग में भी सिंपल, मतलब चूंकि क्लास 1 से 5 के लिए जा रहे हैं तो ज्यादा डीप में जाके आपसे क्वेश्चंस नहीं रहने वाला है। ठीक है भाई, क्लियर है। 16 क्वेश्चन आते हैं सर मैथ और रीजनिंग से, तो हमने क्या लिखा है भाई, मैथ से 8 से 10, रीजनिंग से 8 से 10, तो 8 8 16 ही तो हो गए। वो एक दो क्वेश्चन इधर उधर कर सकता है। टीआरई 1.0 की बात करोगे तो वहां तो रीजनिंग से कम ही क्वेश्चन पूछा था, 2.0 में बढ़ा दिया था। तो उस तरीके से है, तो आपको एक ओवरऑल एक आइडिया लग गया। Maths, reasoning, simple simple question, GK GS से भी आपका सिंपल क्वेश्चन। अब ये देखो क्या है, एनसीईआरटी और एससीईआरटी का बुक आपको पूरा का पूरा पढ़ लेना है। 1 से 5 तक के लिए है तो आप एनसीईआरटी और एससीईआरटी का बुक, अ, छठे सातवें तक का आप एक बार पूरा का पूरा गो थ्रू हो लीजिएगा। अब बात आती है भाई कि कहां कहां से क्वेश्चंस रहेंगे सर, कैसे कैसे क्वेश्चंस रहेंगे सर। अब इस पे अगर बात करोगे आप तो आपके लिए है कि भाई अब कम समय है, इसमें तैयारी किस तरीके से करेंगे, तो उसके लिए मैं एक अलग से आप लोगों के लिए वीडियो बना दूंगा, आप लोग जाकर के वहां से देख लेना, आप तैयारी वहां से कर सकते हो, क्योंकि 20 दिन में ना कहीं ना कहीं आपको ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है। हम लोगों ने स्टोर पे बैच भी लाया है रिकॉर्डेड वीडियो वाला, तो अगर आप मेहनत करने को तैयार हो तो जाइए, अ, अड्डा 24/7 के साइट पे और आपको वीडियोस दिख जाएंगे भाई, आपको classes दिख जाएंगे। मैं आपको एक बार दिखा देने की कोशिश करता हूं कि किस तरीके से आप classes के पास जा सकते हो, लेकिन फिर वही मैं कह रहा हूं कि आपको भाई मेहनत खुद से बहुत ज्यादा करना है। अड्डा 24/7 पे जाएंगे, India's largest vernacular learning platform पे जाएंगे, चक्री घूमेगा घूमने दीजिए, जब ये शांत हो जाए तब आपको यहां ऑल कोर्सेज पे आना है, स्टेट एग्जाम बिहार, और यहीं पे आपको दिख जाएगा शिक्षक भर्ती 1 से 5। जैसे ही 1 से 5 पे क्लिक करोगे, देखो ये अयाची बिहार शिक्षक टीआरई 3.0 का बैच है, इसमें रिकॉर्डेड वीडियो भी है पिछला वाला और लाइव क्लास भी हम लोग लेंगे, लास्ट तक आपके साथ हम खड़े रहेंगे, लेकिन इसमें रिकॉर्डेड क्लास भी रहेगा जिसको आपको देखना पड़ेगा। अब यहां पे जाओगे, फीस बारह सौ उनचास है, बाय now पे जाकर यही आपको इंटर कूपन कोड में वाई थ्री वन फाइव यानी वाई तीन सौ पंद्रह लगा के अप्लाई कर देना है। जैसे ही करोगे ग्यारह सौ के आसपास आएगा, जिसमें रिकॉर्डेड प्लस लाइव क्लास दोनों आ जाएगा। तो अगर आप चाहते हो तैयारी करना तो खुद बहुत ज्यादा पढ़ना पड़ेगा, तैयार हैं तो इस बैच के साथ जा सकते हैं। डिस्काउंट कोड आपको याद रखना है वाई तीन सौ पंद्रह लगा के। ये वीडियो कैसा लगा एक बार आप सभी लोग जरूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही रखते हैं, thank you so much.